हेलो दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है आपकी पढ़ाई शानदार चल रही होगी। इसे और बेहतर बनाने के लिए चलिए शुरू करते हैं 40 डेज 40 Test series का टेस्ट नंबर सेवन और इसका पार्ट नंबर वन। पहला प्रश्न, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान के सर्वाधिक कुल जनसंख्या वाले जिलों को अवरोही क्रम में जमाए, यानी सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाले जिले को सबसे पहले रखना है और उससे कम जनसंख्या वाले को उसके बाद में रखना है। तो हमारा आंसर क्या होगा? जयपुर, जोधपुर, अलवर और नागौर। क्या हो जाएगा? विकल्प ए इसका सही आंसर हो जाएगा। क्यों सही आंसर हो जाएगा? क्योंकि जो जयपुर की जनसंख्या है वो कितनी है? जयपुर की जनसंख्या है छियासठ लाख। कितनी है? सिक्सटी सिक्स लाख। जोधपुर की थर्टी सिक्स लाख, अलवर की थर्टी सिक्स लाख, नागौर की थर्टी थ्री लाख। और उसके बाद में पाँचवें नंबर पे कौन सा आता है? उदयपुर जिला आता है। कौन सा जिला आता है? उदयपुर। और उसकी जनसंख्या कितनी है? तीस लाख है। इस प्रकार से इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, सबसे ज्यादा जयपुर, जोधपुर, अलवर और नागौर। अगले प्रश्न पे चलते हैं। बलदेव पशु मेला कहाँ बढ़ता है? बलदेव पशु मेला कहाँ बढ़ता है? अजमेर में, पाली में, सीकर में या नागौर में? तो बलदेव पशु मेला नागौर जिले में बढ़ता है। कहाँ पे बढ़ता है? बलदेव पशु मेला नागौर जिले में बढ़ता है। कहाँ पे बढ़ता है? बलदेव पशु मेला नागौर जिले में बढ़ता है। ठीक है, बलदेव पशु मेला नागौर जिले में बढ़ता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न पे चलें। बियाना क्या है? बियाना बर्तन है, खिलौना है, बच्चे के जन्म का गीत है या जाति विशेष है? तो बियाना बच्चे के जन्म का गीत है। क्या है? बच्चे के जन्म का गीत है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन वर्ष घोषित किया था? संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस साल को अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन वर्ष घोषित किया था? 2022 को, 2020 को, 2021 को या 2017 को? तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने 2017 को अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन वर्ष घोषित किया था। कब घोषित किया था? 2017 को अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन वर्ष घोषित किया था। ठीक है, अब आपसे एक सवाल पूछता हूं कि जो पर्यटन दिवस है वो कब मनाया जाता है? पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा 27 सितंबर। 27 सितंबर को पर्यटन दिवस मनाया जाता है। ठीक है, याद हो गया। अगले प्रश्न पे चलें। राजस्थान में होली के अवसर पर गाए जाने वाले गीतों को क्या कहते हैं? राजस्थान में होली के अवसर पर जो गीत गाए जाते हैं ना, उनको क्या कहते हैं? धमाल कहते हैं, झूलना कहते हैं, तब, तबाना कहते हैं या बात कहते हैं। तो होली के अवसर पर जो गीत गाए जाते हैं उन गीतों को क्या कहते हैं? धमाल कहते हैं। होली के अवसर पर गाए जाते हैं धमाल। धमाल कब गाई जाती है? होली के अवसर पर धमाल गाई जाती है। ठीक है ना, अगले प्रश्न पे चलें। देश के कुल ग्वार उत्पादन में, देश के कुल ग्वार उत्पादन में राजस्थान का योगदान कितना है? देश के कुल ग्वार उत्पादन में राजस्थान का योगदान कितना है? तो हमें पता है कि ग्वार का तो अधिकतर उत्पादन अपने राजस्थान में ही होता है, लेकिन अब विकल्पों के आधार पर देखें तो अधिकतर उत्पादन में देखें तो 70 और 78 दो विकल्प हमारे सामने बचते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 78% उत्पादन राजस्थान में होता है ग्वार का। कितना उत्पादन होता है ग्वार का? 78% है ना, ग्वार का 78%। ठीक है, अच्छा अब आपसे पूछे कि बाजरे उत्पादन कितना होता है?
तो 45 परसेंट के आसपास बाजरे का उत्पादन राजस्थान में होता है, ठीक है ना? और बाजरा इस उत्पादन में राजस्थान प्रथम स्थान पे है। किस स्थान पे है? प्रथम। ग्वार में भी हम प्रथम स्थान पे है, ठीक है? अगले प्रश्न पे चलें। ऊपरमाल का पठार अवस्थित है। ऊपरमाल का पठार है ना, वो कहाँ पे है? कुंभलगढ़ से गोगुंदा के बीच में है, बिजोलिया से भैंस रोडगढ़ के बीच में आबू पर्वत खंड में है, हाड़ौती क्षेत्र में है। तो ऊपरमाल का पठार कहाँ पे है? बिजोलिया से लेके भैंस रोडगढ़ का जो क्षेत्र है ना, बीच का, बिजोलिया और भैंस रोडगढ़, उनके बीच का जो बीच का क्षेत्र है, वहाँ पे ऊपरमाल का पठार है। कौन सा पठार है? ऊपरमाल का पठार है, ठीक है। अगले प्रश्न पे चले। बनास नदी का उद्गम किस स्थान से होता है? बनास नदी का उद्गम कहाँ से होता है? आबू पर्वत खंड से होता है, बिजनौर की पहाड़ी से होता है, खमनौर की पहाड़ी से होता है, या मेसा पठार से होता है। बनास नदी का उद्गम सबको पता है कि बनास नदी का उद्गम कहाँ से होता है। कहाँ से होता है? खमनौर की पहाड़ी से होता है। बनास नदी का उद्गम कहाँ से होता है? खमनौर की पहाड़ी राजसमंद से बनास नदी का उद्गम होता है, ठीक है ना। और राजस्थान में सबसे बड़ा अफवाह तंत्र इसी का है। सबसे बड़ा अफवाह तंत्र किसका है? ये अपनी बनास नदी का है ना। बनास नदी का राजस्थान में सबसे बड़ा अफवाह तंत्र इसी नदी का है। किन किन जिलों में बहती है? तो देखो राजसमंद में निकलती है, राजसमंद से निकल के कहाँ जाती है फिर? फिर भीलवाड़ा आ जाती है, ठीक है। भीलवाड़ा के बाद में ये अजमेर चली जाती है, अजमेर के बाद टोंक चली जाती है, तो टोंक से कहाँ चली जाती है? सवाई माधोपुर चली जाती है, है ना। कहाँ चली जाती है? सवाई माधोपुर चली जाती है। अच्छा, सवाई माधोपुर में ये किस में मिल जाती है? तो चंबल नदी में मिल जाती है, है ना। कहाँ पे मिल जाती है? रामेश्वरम के पास। रामेश्वरम स्थान है जो सवाई माधोपुर में है। कहाँ पे है? सवाई माधोपुर में, वहाँ यह चंबल नदी में मिल जाती है। अगले प्रश्न पे चलें। थॉर्नवेट के जलवायु प्रदेश वर, जो वर्गीकरण है थॉर्नवेट साहब का, जैसलमेर का क्षेत्र किस क्षेत्र में आता है? तो थॉर्नवेट साहब के अनुसार जैसलमेर वाला एरिया डीबीडब्ल्यू में आता है, सीएडब्ल्यू में आता है, ईएडी में आता है या फिर डीएडब्ल्यू में आता है। तो थॉर्नवेट के अनुसार ना जो जैसलमेर का जो एरिया है वो किस में आता है? सी ए किसमें आता है? ईएडी में आता है। किसमें आता है? ईएडी में आता है। किसमें आता है? ईएडी में आता है, ठीक है ना। तो सी ए डब्ल्यू क्या है? तो दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र वाला, ठीक है, वो सी ए डब्ल्यू हो गया, और E D Jaisalmer side वाला, ठीक है। अगले प्रश्न पे चले। राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार कितना है? राजस्थान का जो अक्षांशीय विस्तार है ना वो कितना है? तो राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार वैसे रेंज पूछ रहा है कि कितना है, इतने से लेके इतना नहीं पूछ रहा है, ये पूछ रहा है कि वो बीच में अगर उनको लेस करें तो कितना बचता है? बारह डिग्री सात मिनट, दस डिग्री बारह मिनट, सात डिग्री नौ मिनट या नौ डिग्री सात मिनट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा सात डिग्री नौ मिनट का फर्क रह जाता है। कितना रह जाता है? सात डिग्री नौ मिनट का, ठीक है। तो अक्षांश विस्तार हमें पता है, है कि तेईस डिग्री तीन से तीस डिग्री बारह के बीच में कितना है? तेईस डिग्री तीन से तीस डिग्री बारह के मध्य है, है ना। तो इसका अंतर निकालेंगे तो कितना आएगा? सात डिग्री नौ आ जाएगा ना। अगले प्रश्न में चलें।
सात डिग्री नौ मिनट आ जाएगा। अगला प्रश्न, राजसमंद का लिंगानुपात कितना है? राजसमंद का लिंगानुपात कितना है? नौ सौ नब्बे, नौ सौ चौरानवे, नौ सौ सतासी या नौ सौ अस्सी। राजसमंद का लिंगानुपात कितना है? विकल्पों में से देखिए, नौ सौ नब्बे, नौ सौ चौरानवे, नौ सौ सतासी या नौ सौ अस्सी। तो राजसमंद का लिंगानुपात कितना हो जाएगा? राजसमंद का लिंगानुपात हो जाएगा नौ सौ नब्बे। कितना हो जाएगा? नौ सौ नब्बे। राजसमंद ना लिंगानुपात के मामले में सेकंड नंबर पे है। कितने नंबर पे? सेकंड नंबर पे। अच्छा, पहले नंबर पे कौन है? तो पहले नंबर पे डूंगरपुर है ना। और डूंगरपुर का लिंगानुपात कितना है? तो डूंगरपुर का लिंगानुपात है 994 है ना। दूसरे नंबर पे राजसमंद कितना हो गया? 990। थर्ड पाली कितना है? 987। फोर्थ प्रतापगढ़, और प्रतापगढ़ का कितना है? नौ सौ तिरासी। और पांचवें नंबर पर बांसवाड़ा आ जाता है, और बांसवाड़ा का जो लिंगानुपात कितना है? 980। ठीक है ना। सबसे ज़्यादा डूंगरपुर का नौ सौ चौरानवे, फिर राजसमंद का नौ सौ नब्बे, फिर पाली का नौ सौ सत्तासी, प्रतापगढ़ का नौ सौ तिरासी और बांसवाड़ा का नौ सौ अस्सी, है ना। डूंगरपुर, राजसमंद, पाली, प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा, ठीक है ना। एक बात आपने गौर की होगी कि ज़्यादातर जो सारे जिले हैं ना वो दक्षिणी राजस्थान से है ना, तो दक्षिणी राजस्थान में लिंगानुपात अच्छा है। राजस्थान का दूसरा स्पाइस पार्क कहाँ पे है? दूसरा मसाला गार्डन कहाँ पे? रामगंज कोटा में है, मथानिया जोधपुर में या सामोद जयपुर में या चोमू जयपुर में? तो राजस्थान का जो दूसरा स्पाइस पार्क है ना वो रामगंज मंडी कोटा में है। कहाँ पे है? रामगंज मंडी कोटा में। कहाँ पे है? रामगंज मंडी कोटा में। ये दूसरा मसाला पार्क है। अब आपसे पूछ ले कि राजस्थान का पहला मसाला पार्क कहाँ पे है, तो राजस्थान का जो पहला मसाला पार्क कहाँ पे है? कहाँ पे है? मथानिया जोधपुर। कहाँ पे है? मथानिया जोधपुर में राजस्थान का पहला मसाला पार्क है। कहाँ पे है? मथानिया जोधपुर में प्रथम मसाला पार्क है ना, प्रथम मसाला पार्क, ठीक है, याद हो गया। तो राजस्थान का पहला मसाला पार्क मथानिया जोधपुर में और दूसरा मसाला पार्क कहाँ हो गया? रामगंज मंडी कोटा में, ठीक है। पहला मथानिया जोधपुर और दूसरा रामगंज मंडी कोटा, ठीक है, याद हो गया। अगले प्रश्न पे चलते हैं। राज्य के कुल अभिलेखित वन कितने हैं? राज्य का कुल अभिलेखित वन क्षेत्र कितना है? चौबीस हजार आठ सौ चौंसठ वर्ग किलोमीटर में है, तीस हजार आठ सौ चौंसठ वर्ग किलोमीटर, बत्तीस हजार आठ सौ चौंसठ वर्ग किलोमीटर या सोलह हजार आठ सौ चौंसठ वर्ग किलोमीटर। तो राज्य के कुल अभिलेखित वन कितने हैं? बत्तीस हजार आठ सौ चौंसठ वर्ग किलोमीटर है ना। कितने हैं राज्य के कुल अभिलेखित वन? बत्तीस हजार आठ सौ चौंसठ वर्ग किलोमीटर, ठीक है, याद रह जाएगा। राज्य के कुल अभिलेखित वन बत्तीस हजार आठ सौ चौंसठ वर्ग किलोमीटर है। अगर ये पूछे कि ये राज्य के भाग कितने भाग कितने प्रतिशत भाग को घेरे हुए हैं, तो हमारा आंसर क्या होगा? नाइन पॉइंट सिक्सटी परसेंट भाग पे घेरे हुए हैं। इस तरह से निकाल सकते हैं, बत्तीस हजार आठ सौ चौंसठ तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस मल्टीप्लाई बाई सौ करेंगे तो क्या आ जाएगा? नाइन पॉइंट सिक्स ज़ीरो आ जाएगा, है ना? अगले प्रश्न पे चलते हैं। राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम का शुभारंभ कब किया गया? अभी देखो लंपी डिजीज आया हुआ था पशुओं में, है ना? तो ये प्रश्न एग्जाम में बनने की संभावना है। तो राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम का शुभारंभ कब किया गया? जनवरी 20 में किया गया, दिसंबर 19 में किया गया, सितंबर 19 में किया गया, फरवरी 20 में किया गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम की शुरुआत सितंबर 2019 में की गई। कब की गई? सितंबर 2019 में राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम की शुरुआत की गई, है ना? और इसमें सारा का सारा पैसा कौन देता है? केंद्र सरकार देती है। यानी राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम का सौ का सौ परसेंट पैसा केंद्र सरकार देती है। कौन देती है? केंद्र सरकार देती है। ठीक है, ऐसा पूछ सकते हैं, है ना? अगले प्रश्न पे चलते हैं। राजस्थान पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? राजस्थान पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? जुलाई उन्नीस सौ सतासी में हुई थी, दिसंबर 1980 में हुई थी, जून 1985 में हुई या नवंबर 1978 में हुई? तो राजस्थान पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई? राजस्थान पर्यटन विकास निगम की स्थापना नवंबर 1978 में हुई। कब हुई? नवंबर 1978 में राजस्थान पर्यटन विकास निगम की स्थापना हुई। ठीक है, याद रह जाएगा। राजस्थान पर्यटन विकास निगम की स्थापना नवंबर 1978 में हुई। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलें। रूपायन संस्थान बोरुंदा में है, हमें पता है जोधपुर में रूपायन संस्थान बोरुंदा जोधपुर में। इसकी स्थापना कब हुई? तो 1960 में। कब हुई? 1960 में बोरुंदा जोधपुर में रूपायन संस्थान की स्थापना हुई, है ना? याद रह जाएगा। रूपायन संस्थान बोरुंदा जोधपुर में 1960 में इसकी स्थापना हुई थी, है ना? ठीक है, अगले प्रश्न पे चलें। राजस्थान की मरु कोकिला उपनाम से प्रसिद्ध मांड गायिका कौन है? अल्लाह जिलाई बाई है, सीमा मिश्रा है, मांगी देवी है, गौरी देवी है। राजस्थान की मरु कोकिला उपनाम से प्रसिद्ध मांड गायिका अल्लाह जिलाई बाई, सीमा मिश्रा, मांगी देवी है, गौरी देवी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अल्लाह जिलाई बाई, है ना? अल्लाह जिलाई बाई को क्या कहते हैं? राजस्थान की मरु कोकिला। राजस्थान की मरु कोकिला किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं अल्लाह जिलाई बाई को। ठीक है, याद हो गया। अगले प्रश्न पे चलें। पृथ्वीराज चौहान जो तृतीय थे उनका जन्म कब हुआ? पृथ्वीराज चौहान तृतीय उनका जन्म कब हुआ था? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय का जन्म कब हुआ था? 1177 में, 1155 में, 1166 में कब हुआ था? इसका आंसर क्या हो जाएगा? पृथ्वीराज चौहान का जन्म हुआ था ग्यारह में, ठीक है, और 1177 में इनको राजा बना दिया गया, ठीक है ना, जब ये 11 साल के थे, ठीक है। और इनका जन्म हुआ कहाँ पर था? तो गुजरात में एक जगह पड़ती है अनिल पाटन।
यहाँ पे इनका जन्म हुआ था, ठीक है। अगले प्रश्न पे चले। खजाइन उल फुतू किसकी रचना है? यानी खजाइन उल फुतू है ना, ये किताब किसने लिखी है? बदायूं ने, तारिक फतेह ने, अमीर खुसरो ने, हसन निजामी साहब ने किसने लिखी है? तो खजाइन उल फुतू किसने लिखी है? अमीर खुसरो साहब ने लिखी है। अमीर खुसरो, ये जो रणथंभौर अभियान हुआ था ना, किसका? अलाउद्दीन खिलजी का, तो उसके साथ ये आए थे उस समय, है ना। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अकबर द्वारा मिर्जा राजा की उपाधि किसे दी गई? अकबर द्वारा मिर्जा राजा की उपाधि किसे दी गई? राज सिंह को दी गई, जय सिंह को दी गई, हुमायूं को दी गई, मिर्जा राजा मान सिंह को दी गई? अकबर द्वारा मिर्जा राजा की उपाधि किसे दी गई? राज सिंह, जय सिंह, हुमायूं या मिर्जा राजा मान सिंह? तो किसे दी गई? अकबर द्वारा मिर्जा राजा की उपाधि मिर्जा राजा मान सिंह को दी गई, ठीक है ना। किसे दी गई? मिर्जा राजा मान सिंह को अकबर द्वारा क्या उपाधि दी गई? एक तो देखो मिर्जा की उपाधि दे दी और दूसरी उपाधि क्या दी? दूसरी उपाधि फर्जंद की उपाधि भी दी। क्या उपाधि दी? फर्जंद की उपाधि, है ना। ये भी किसने दी थी? अकबर ने दी थी। और अकबर ने कुछ और भी दिया था, इसको सात हजार का मनसब दिया था। सात हजार का मनसब किसे दिया था? तो मान मिर्जा राजा मान सिंह देना, उसे सात हजार का मनसब भी दिया था। मेजर बर्टन की हत्या कहाँ पे हुई थी? मेजर बर्टन की हत्या कहाँ पे हुई थी? बिजोले में हुई थी, एरनपुरा में, कोटा में या अलवर में? तो मेजर बर्टन की हत्या कहाँ पे हुई थी? तो मेजर, मेजर बर्टन की हत्या कोटा में हुई थी। कोटा में इसका सिर काट लिया गया था, पूरे शहर में घुमाया था और उसके बाद क्या किया, उसके बाद में इसका सर जो कोटा का गढ़ है वहाँ पे टांग दिया, है ना। डाबड़ा हत्याकांड कब हुआ? डाबड़ा हत्याकांड कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ चौंतीस में, उन्नीस सौ सैंतालीस में या उन्नीस सौ तेईस में? डाबड़ा हत्याकांड कब हुआ? उन्नीस सौ चौंतीस, सैंतीस, सैंतालीस या तेईस? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डाबड़ा हत्याकांड हुआ था 1947 में। कब हुआ डाबड़ा हत्याकांड? ये 1947 में हुआ था। अगर तारीख भी पूछे आपसे डाबड़ा हत्याकांड की तारीख क्या है, तो क्या बताओगे आप? तेरह मार्च 1947 ये डाबड़ा हत्याकांड हुआ था, ठीक है, याद रह जाएगा। अगले प्रश्न में चलते हैं। मीणाओं पर लगाए गए सभी प्रतिबंध कब समाप्त कर दिए गए? जो मीणाओं पर प्रतिबंध लगाए थे ना, ये प्रतिबंध समाप्त कर दिए गए। कब समाप्त कर दिए गए? ये उन्नीस सौ छप्पन में समाप्त करे, पचास में, सत्तर में या बावन में? तो मीणाओं पर जो प्रतिबंध लगाए थे वो 1952 में समाप्त कर दिए गए। जितने भी प्रतिबंध थे सारे के सारे प्रतिबंध समाप्त कर दिए उन्नीस सौ बावन में। कब? उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। कब समाप्त कर दिए? उन्नीस सौ बावन में। और ये किसके प्रयासों से सम-, समाप्त हुए? तो ये टीकाराम जी पालीवाल, टीकाराम जी पालीवाल साहब है ना, उनके और हीरालाल शास्त्री साहब के हीरालाल शास्त्री साहब के प्रयासों से मीणाओं पर लगाए सारे प्रतिबंध को खत्म कर दिया। ठीक है, अगले प्रश्न में चले। तासीमो कांड किस ज़िले से संबंधित है? धौलपुर से, अजमेर से, डूंगरपुर से या कोटा से? तो तासीमो कांड किस ज़िले से संबंधित है? तासीमो कांड संबंधित है धौलपुर ज़िले से। किस ज़िले से? धौलपुर ज़िले से। तासीमो कांड किस ज़िले से संबंधित है? धौलपुर ज़िले से संबंधित है। याद हो गया। अगले प्रश्न पे चलते हैं। वृहद राजस्थान का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? गांधी के द्वारा, नेहरू द्वारा, सरदार पटेल द्वारा या शास्त्री द्वारा? तो वृहद राजस्थान का उद्घाटन किसने किया था? सरदार पटेल साहब ने तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को बृहद राजस्थान का उद्घाटन किया था। और वृहद राजस्थान में तो आपको पता ही है कि चार बड़ी रियासतें जो संयुक्त राजस्थान में मिली थी, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर, ये सारे मिल गए थे और लावा ठिकाना भी मिल गया था। और क्या बन गया था? वृहद राजस्थान बन गया था। और उसका उद्घाटन किसने किया? सरदार पटेल साहब ने किया। और उसी दिन को, उस उद्घाटन के दिन को 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को उसी दिन को राजस्थान दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। अगला प्रश्न, अक्षय तृतीया कब मनाई जाती है? श्रावण शुक्ल तीज, ज्येष्ठ शुक्ल तीज, वैशाख शुक्ल तीज या भाद्रपद शुक्ल तीज? तो अक्षय तृतीया है ना, वो किस महीने में मनाई जाती है? वैशाख शुक्ल पक्ष की तीज को अक्षय तृतीया मनाई जाती है। कब मनाई जाती है? अक्षय तृतीया, है ना। अगले प्रश्न में चलते हैं, पीपली क्या है? पीपली क्या है? विरह गीत है, विवाह गीत है, बच्चा जन्म पे होने वाला गीत है, गणगौर गीत है। तो पीपली क्या है? बच्चा के नहीं, विरह गीत है। पीपली बच्चे के जन्म पे नहीं, विरह गीत है। क्या है? विरह गीत। बच्चे के जन्म पे होने वाला गीत तो हमने पहले पढ़ चुके हैं। छबली गीत किस लोक देवता की आराधना में गाया जाता है? छाबली गीत है ना, वो किस लोक देवता की आराधना में गाया जाता है? तो छाबली गीत भेरू जी की या तेजा जी की, गोगा जी की, रामदेव जी की, किसकी आराधना में छाबली गीत को गाया जाता है? तो गोगा जी महाराज है ना अपने, उनकी आराधना में ये छाबली गीत गाया जाता है। गोगा जी महाराज की आराधना में छाबली गीत गाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। मिर्जाई गदर गाबा कानो दगड़ा क्या है? मिर्जाई गदर काना गाबो डगड़ा क्या है? पगड़ी है, अंगरखी है, साड़ी ओढ़नी है। तो ये तो आपको रटा हुआ हुई होगा क्योंकि एग्जाम में बहुत बार आया हुआ है और ये चार पांच शब्द देते हैं और पूछते हैं कि ये किसके, किसे कहते हैं, किसके उपनाम है। तो ये अंगरखी के उपनाम है। किसके उपनाम है? अंगरखी के। एक बार फिर से याद कर लो, मिर्जाई गदर गाबा कानो डगड़ा, मिर्जाई गदर गाबा कानो डगड़ा। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। दधिमती माता मंदिर कहाँ पे है? जयपुर में, अलवर में, सीकर में, नागौर में। तो दधिमती माता गोट मांगलोद है और गोट मांगलोद कहाँ है? नागौर जिले में। कहाँ पे? गोट मांगलोद नागौर जिले में। और वहाँ पे क्या है? दधिमती माता का मंदिर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्न में से रणथंभौर दुर्ग में नहीं है, यानी बाकी तीन जो स्थल है वो तो रणथंभौर दुर्ग में है, लेकिन एक वो रणथंभौर दुर्ग में नहीं है। तो सतबीस देवरी, बादल महल, जोरा बोरा का महल या सुपारी महल। तो बादल महल, जोरा बोरा महल और सुपारी महल ये तो रणथंभौर दुर्ग में है, लेकिन सतबीस देवरी रणथंभौर दुर्ग में ना होके कहाँ पे है? चित्तौड़ दुर्ग में है ना। अगले प्रश्न में चलते हैं। भोगड़ी नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? भोगड़ी नाम का जो आभूषण है ना वो कहाँ पहना जाता है? हाथ में, गला में, नाक में या पैर में। तो ये कहाँ पहना जाता है?
नाक में पहना जाता है। कहाँ पे? नाक में। भोगली आभूषण कहाँ पहना जाता है? नाक में पहना जाता है। तेरहवीं विधानसभा का कार्यकाल कितना रहा? कब से कब तक तेरहवीं विधानसभा रही थी? 2018 से 23, 2003 से 8, 2013 से 18 या 2008 से 13। तेरहवीं विधानसभा का कार्यकाल कब से कब तक रहा? तो तेरहवीं विधानसभा का कार्यकाल 2008 से 2013 के मध्य रहा। तेरहवीं विधानसभा का कार्यकाल कब से कब के मध्य रहा? 2008 से 2013 के मध्य तेरहवीं विधानसभा का कार्यकाल रहा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। पंचायती राज और ग्रामीण विकास संस्थान का स्वायत्त शासन संस्थान के रूप में कब पंजीकृत किया गया? जो पंचायती राज और ग्रामीण विकास संस्थान है, इसको स्वायत्त शासन संस्थान बना दिया गया। कब बनाया? उन्नीस सौ चौरासी में, छियासी में, अट्ठासी में या नब्बे में। तो पंचायती राज संस्थान को स्वायत्त शासन संस्थान के रूप में पंजीकृत किया गया 1984 में। कब किया गया? 1984 में पंचायती राज संस्थान को स्वायत्त शासन संस्थान के रूप में पंजीकृत किया गया। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलें। राजस्थान विधानसभा में कितने वित्तीय समितियां हैं? राजस्थान की विधानसभा उसमें कितनी वित्तीय समितियां हैं? चार है, छह है, आठ है या दस है? तो राजस्थान विधानसभा में कितनी वित्तीय समितियां हैं? चार, छह, आठ या दस? तो कितनी है? चार वित्तीय समितियां हैं। राजस्थान विधानसभा में कितनी वित्तीय समितियां हैं? चार वित्तीय समितियां हैं। कौन कौन सी? लोक लेखा समिति, लोक उपक्रम समिति, प्राकलन समिति क और प्राकलन समिति ख। क्या क्या है? लोक लेखा, लोक उपक्रम, प्राकलन समिति क और प्राकलन समिति ख। क्या है? लोक लेखा, लोक उपक्रम, प्राकलन समिति क, प्राकलन समिति ख। ठीक है। अच्छा, अब आपसे पूछे कि लोक लेखा समिति है, जो लोक लेखा समिति है इसके अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो क्या कहेंगे हम? गुलाबचंद कटारिया साहब। गुलाबचंद कटारिया साहब है ना, वो लोक लेखा समिति के वर्तमान में अध्यक्ष है ना, हेड है। वहीं लोक उपक्रम समिति की बात करें तो लोक उपक्रम समिति की जो अध्यक्ष है कौन है? हेमाराम चौधरी साहब। हेमाराम चौधरी साहब। ठीक है। उसके बाद अगर प्राकलन समिति क की बात करें तो इसके अध्यक्ष कौन है? राजेंद्र पारीक साहब। और प्राकलन समिति ख, इसके अध्यक्ष कौन है? दयाराम परमार साहब। ठीक है। तो क और ख में अगर कंफ्यूज होते हो तो देखो लास्ट में इस पारिक में क्या आया है, क्या के तो पारिक क्या आएगा लास्ट में, इस तरह से इसको रिलेट कर सकते हो। बाकी याद तो करना ही पड़ेगा। लोक लेखा समिति गुलाबचंद कटारिया साहब, लोक उपक्रम समिति हेमाराम चौधरी साहब, प्राकलन समिति क राजेंद्र पारिक साहब और प्राकलन समिति ख दयाराम परमार साहब। अगले प्रश्न पे चलते हैं। सितंबर 2022 तक राजस्थान में कितनी महिलाएं राज्यसभा में राज्य का प्रतिनिधित्व कर रही हैं? यानी सितंबर के महीने तक राज्यसभा में कितनी महिलाएं राजस्थान से? जीरो, एक, दो, तीन। तो हमें पता ही है कि राजस्थान से राज्यसभा में अभी वर्तमान में कोई भी महिला सदस्य नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? सुमन चौधरी, जया जोशी, कांता भटनागर या सुषमा स्वराज? तो राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के पहले अध्यक्ष थे कांता भटनागर मैडम। कौन थी? कांता भटनागर मैडम। अगले प्रश्न पे चलते हैं। 1931 में राजस्थान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की, है ना? किसने की? जियालाल शर्मा ने की, महावीर प्रसाद शर्मा ने की, ज्वाला प्रसाद शर्मा ने की, रतन शर्मा ने की। तो 1931 में राजस्थान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना ज्वाला प्रसाद शर्मा जी ने की। किसने की? ज्वाला प्रसाद शर्मा जी ने 1931 में राजस्थान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की थी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। जम्ब सागर ग्रंथ किस संप्रदाय से संबंधित है? जो जम्ब सागर ग्रंथ है ना, वो किस संप्रदाय से संबंधित है? जसनाथी, विश्नोई, रामस्नेही या वल्लभ? तो जम्ब सागर ये विश्नोई संप्रदाय से संबंधित ग्रंथ है, ठीक है ना? किस संप्रदाय से संबंधित है? विश्नोई संप्रदाय से संबंधित ग्रंथ है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। राजस्थान में सर्दी की वर्षा क्या कहलाती है? राजस्थान में जो सर्दियों में वर्षा होती है वो क्या कहलाती है? मावठ कहलाती है, आम्र वर्षा कहलाती है, काल वैशाखी कहलाती है, नॉर्वेस्टर कहलाती है। तो राजस्थान में जो सर्दी में वर्षा होती है उसे मावठ कहते हैं। क्या कहते हैं? मावठ कहते हैं। सर्दी में वर्षा होती है तो मावठ कहते हैं। अगला प्रश्न, राजस्थान मरु उद्यान को किस अन्य नाम से जाना जाता है? यानी राजस्थान मरु उद्यान का अन्य नाम क्या है? जीवाश्म उद्यान है, वनस्पति पार्क है, घास क्षेत्र पार्क है, वन्यजीव उद्यान है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जीवाश्म उद्यान। फोजिल फोजिल पार्क कहते हैं ना इसको, तो इस कारण इसका आंसर क्या हो गया? राष्ट्रीय मरु उद्यान, जीवाश्म उद्यान। ठीक है, अगले प्रश्न में चलते हैं। हवा महल का डिजाइन किसके द्वारा तैयार किया गया? तो हवा महल का डिजाइन किसके द्वारा तैयार किया गया? लाल चंद जी उस्ता साहब द्वारा हवा महल का डिजाइन तैयार किया गया। किसके द्वारा? लाल चंद जी उस्ता के द्वारा हवा महल का डिजाइन तैयार किया गया। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की स्थापना कब की गई? राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की स्थापना कब की गई? फरवरी 2010, जनवरी 2010, मार्च 2007 या जून 2010? तो राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की स्थापना कब की गई? मार्च 2007 में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की स्थापना की गई। कब की गई? मार्च 2007 में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की स्थापना की गई। अगले प्रश्न में चलते हैं। मधु काकरिया जी को कौन सी रचना के लिए उन्हें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? यानी मधु मधु काकरिया जी है ना, उन्होंने एक बुक लिखी थी, उसके कारण उनको बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कौन सा था वो? तो हम यहाँ थे नाम की किताब थी ना उनकी, हम यहाँ थे, इसके कारण इन्हें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलें। मुख्यमंत्री दुग्ध उत्पादक संबल योजना का प्रारंभ कब हुआ था? एक फरवरी 21 को, एक फरवरी 20 को, एक फरवरी 19 को या एक फरवरी 22 को? तो मुख्यमंत्री दुग्ध उत्पादक संबल योजना हमें पता ही है, इसमें पाँच रुपए का जो सब्सिडी दी जाती है सरकार की तरफ से, है ना। तो इसकी शुरुआत एक फरवरी 2019 के उन्नीस से की गई। ठीक है, कब की गई? मुख्यमंत्री दुग्ध उत्पादक संबल योजना की शुरुआत एक फरवरी 2019 से मुख्यमंत्री दुग्ध उत्पादक संबल योजना की शुरुआत की गई। अगला प्रश्न है, चुप्पी तोड़ो सयानी बनो अभियान। चुप्पी तोड़ो सयानी बनो अभियान कहाँ से शुरू किया गया? जयपुर से, जोधपुर से, अलवर से या बीकानेर से? यानी चुप्पी तोड़ो सयानी बनो अभियान का संबंध किस जिले से है? जयपुर, जोधपुर, अलवर या बीकानेर? तो चुप्पी तोड़ो सयानी बनो जो अभियान है वो जयपुर जिले से संबंधित है, जयपुर जिला प्रशासन के द्वारा इसे चलाया गया। अगला प्रश्न है, उमादे पुस्तक के रचनाकार कौन है? यानी उमादे नाम की जो किताब है ना वो किसने लिखी है? रामचरण बोहरा ने, फतेह सिंह भाटी ने, रूपलाल चौधरी ने।
तो किसने लिखी है? फतेह सिंह जी भाटी साहब ने उमादे पुस्तक की रचना की है, ठीक है। फतेह सिंह जी भाटी साहब ने उमादे पुस्तक की रचना की है। अगला प्रश्न, राजस्थान की अभ्यारण्य में अफ्रीका की बोमा तकनीक का प्रयोग किया गया, यानी किस अभ्यारण्य में अफ्रीका की बोमा तकनीक का प्रयोग किया गया? केवलादेव, शेरगढ़, सरिस्का या राष्ट्रीय मरु उद्यान। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? केवलादेव। किसमें? केवलादेव में। राजस्थान के केवलादेव है ना, वहाँ पे अफ्रीका की एक तकनीक का उपयोग किया गया है, उसे कहते हैं बोमा तकनीक। और इसके माध्यम से जो जंगली पशु उनको पकड़ा जाता है ना, तो कहाँ किया गया है? केवलादेव में किया गया। अगला प्रश्न, राजस्थान का कौन सा वृक्ष जंगल की ज्वाला के नाम से जाना जाता है? यानी कौन सा वृक्ष है जो जंगल की ज्वाला के नाम से जाना जाता है? पलाश, सागवान, नीम या खेजड़ी। तो जो पलाश है इसे जंगल की ज्वाला के नाम से जाना जाता है ना। किस वृक्ष को जाना जाता है जंगल की ज्वाला? पलाश वृक्ष को। राजस्थान की औद्योगिक राजधानी कौन सी है? कोटा, अजमेर, जोधपुर या बीकानेर। राजस्थान की औद्योगिक राजधानी कोटा, अजमेर, जोधपुर या बीकानेर। तो क्या हो जाएगा? कोटा। कोटा है ना, उसे राजस्थान की औद्योगिक राजधानी के रूप में जाना गया है, ठीक है। तो इस तरह से आज के हमने पचास प्रश्न कर लिए हैं, जो सातवें पेपर का, सेवन्थ पेपर का पार्ट वन था। इसका पार्ट टू कल लेके आएंगे, ठीक है। तब तक बने रहे, पढ़ते रहें। Thank you.